प्राइवेट अस्पताल में डिलीवरी के दौरान महिला की हुई मौत। परिजनों ने चिकित्सक पर लगाया लापरवाही का आरोप और घंटों किया हंगामा। चिकित्सक हुआ फरार। यह पूरा मामला लखीमपुर जनपद के मितौली स्थित सोनम नर्सिंग होम का है, जहां मितौली कस्बा निवासी बशीर ने अपनी गर्भवती पत्नी रेशमा को डिलीवरी के लिए भर्ती कराया था, जहां रेशमा की डिलीवरी के दौरान मौत हो गई। मौके पर पहुंची पुलिस ने पंचनामा कर लाश को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। काशी विश्वनाथ मंदिर के गर्भगृह में श्रद्धालुओं का प्रवेश शुरू हुआ। अब श्रद्धालु बाबा विश्वनाथ पर मंदिर के भीतर जाकर जलाभिषेक कर सकेंगे। हालांकि दर्शन के दौरान श्रद्धालुओं को कोविड 19 महामारी से बचाव को लेकर जारी प्रोटोकॉल का पालन करना होगा। दो दिन पूर्व जमीनी विवाद में पूर्व विधायक निवेंद्र मिश्रा की मौत को लेकर चल रही पुलिस जांच कार्यवाही से असंतुष्ट परिवारीजन बैठे अनिश्चितकालीन अनशन पर। हालांकि पीएम रिपोर्ट में मृत्यु का कारण हार्ट अटैक सामने आया है, बावजूद इसके परिवार जांच से असंतुष्ट है। वहीं पुलिस कप्तान सत्येंद्र कुमार ने बताया कि
पलिया कोतवाली के तिरकुलिया में विधायक जी की मौत का मामला आया है। उनकी पीएम रिपोर्ट आ गई है, परिजनों ने चोट लगने का आरोप लगाया था। क्या मामला है, क्या रिपोर्ट आई है पूरी?
देखिए, तीन डॉक्टर्स के पैनल ने पोस्टमार्टम किया था। उसमें दो बातें स्पष्ट हुई हैं पोस्टमार्टम रिपोर्ट से। पहली ये कि शरीर में कोई जाहिरा चोट नहीं है, किसी प्रकार की चोट की कोई बात इस पीएम रिपोर्ट में नहीं आई है। और दूसरा है कि पीएम रिपोर्ट में मृत्यु का कारण हार्ट अटैक बताया गया है।
तो पहले से भी प्रेजेंट रहे हैं हार्ट के पेशेंट कुछ ऐसा?
पोस्टमार्टम रिपोर्ट में इन दो बातों का उल्लेख है। बाकी जो भी तथ्य धीरे धीरे विवेचना में प्रकाश में आएंगे, उनके आधार पर कार्रवाई करेंगे।
मेरठ में दिन दहाड़े अज्ञात नकाबपोश लुटेरों ने सर्राफा दुकानदार की गोली मारकर हत्या कर दी और लूटे 10 लाख रुपए नकदी। घटना नगर के मेडिकल थाना क्षेत्र के जागृत बिहार की है, जहां भागमल ज्वेलर्स नाम से ज्वेलरी शोरूम में दोपहर बाद दुकान में दाखिल नकाबपोशों ने ज्वेलर्स की गोली मारकर हत्या कर दी और 10 लाख रुपए नकदी सहित 5 किलो चांदी के जेवरात लेकर फरार हो गए। मौके पर पहुंची पुलिस जांच में जुट गई है। गोंडा जनपद के नगर कोतवाली के राजा मोहल्ले में मंगलवार को कुएं में गिरे बछड़े को बाहर निकालने के दौरान पांच लोगों की कुएं में ही मौत हो गई। मौके पर पहुंची पुलिस फायर ब्रिगेड की टीम ने रेस्क्यू किया, लेकिन तब तक पांचों की मौत हो चुकी थी। पुलिस की माने तो कुआं पुराना था, जिसमें शायद गैस का रिसाव हो रहा था, जिसके चलते ये हादसा हुआ।